आज हम चर्चा करेंगे ड्रोन की। तो ड्रोन के जो अंतर्गत पहले तो उसके जो प्रारूप में ड्रोन क्या है और उसके दूसरे भाग में कि उसकी वैज्ञानिकता क्या है तीसरे भाग में उसका जो व्यवहारिक मॉडल है, जो बनावट है चौथा जो इसका विकास है या इतिहास है और पांचवा विशेषता है जो इसके अनुप्रयोग हैं, जो अच्छे और बुरे के रूप में है। और फिर जो छठवां है इसका भारत में विकास है सातवां विश्व में विकास और इससे जुड़ी कंपनियाँ हैं। और इसके बाद जो अंतिम जो है, आठवां जो रूप है वो भारत में ड्रोन नीति और जो 2.0 जो मसौदा है 2020 का तो इसके प्रारूप के अंतर्गत जो है हम इसकी चर्चा करेंगे। जो प्रश्न बनेंगे पीटी में या मेंस में वो इसी के इर्द गिर्द ही होंगे। तो ये समझ बनाने के लिए या टॉपिक जो है बहुत महत्वपूर्ण है। ऐसे तो ये विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी का विषय है, लेकिन इसके अनुप्रयोग को जो है ज्योग्राफी में भी, अर्थव्यवस्था में भी और करंट के रूप में भी इसको पूछा जा सकता है। विधि व्यवस्था के अंतर्गत भी जो है इसके अनुप्रयोग में वृद्धि हुई है। भारत में जैसे हाल के दिनों में जो टोही के रूप में जो सीमा क्षेत्र में जैसे डोकलाम और नेपाल में जो हमने जासूसी की उससे पाया और जो कोरोना के काल में भी जो वर्तमान में इसके प्रयोग बढ़े हैं, चाहे वो आपदा राहत के रूप में हो या फोटोग्राफी के रूप में हो, तो इस प्रकार हम सभी पहलुओं पर इसकी चर्चा करेंगे। तो पहले है कि ड्रोन क्या है। तो ड्रोन का जो शाब्दिक अर्थ है वो मधुमक्खी या बर्रा से है। एक प्रकार का जो काटने वाला कीड़ा होता है, बर्रा या बिरनी जिसको हम कहते हैं स्थानीय भाषा में। तो इसका जो बनावट है अगर आप इसको देखें तो यह पूरी तरह उसके तरह दिखता है और यह एक चालक रहित जो है हल्का विमान है जो कि निश्चित दूरी तक सुदूर से नियंत्रित किया जाता है। इसकी जो परिभाषा है, हालांकि हाल के दिनों में चीन द्वारा जो है मानव कैरिंग पैसेंजर पैसेंजर के रूप में भी जो है इसका पायलट परीक्षण किया गया है, लेकिन अधिकांशतः जो है ये चालक रहित यानी अनमैन्ड एरियल व्हीकल यानी यूएवी के रूप में ये प्रयोग होता है। तो जैसे मैंने बताया कि जिस प्रकार जो मधुमक्खी अपने पंखों को घुमाकर दबाव बनाती है, तो अगर एरोनॉटिक्स जो इंजीनियरिंग है उसको देखा जाए तो वहाँ आप पाइएगा कि हवा में जो भी जीव पक्षी उड़ते हैं वो एक अपने संतुलित दाब को बनाते हैं, ऊपर से नीचे, फिर नीचे से ऊपर।
ठीक उसी तरह इसके, इसमें जो ड्रोन में जो रोटर होते हैं, जो कि आगे हम चर्चा करेंगे इसकी बनावट पर, उसके माध्यम से वैज्ञानिक सिद्धांत द्वारा हमारे वेदों में भी इसकी चर्चा है, उसकी चर्चा हम लोग करेंगे। अब जैसा कि देखा गया कि जो प्रथम विश्व युद्ध है और द्वितीय विश्व युद्ध तो इस समय जो है पूरे विश्व पर जो है व्यापक स्तर पर जो है तीनों क्षेत्र यानी जल, थल और वायु में जो है युद्ध छिड़ा हुआ था। विश्व की अधिकतर जो कंपनियाँ हैं वो युद्धक ही उत्पाद बना रहे थे, उससे जुड़ी हुई जो वाहन है उसको बना रहे थे। तो जब सेकेंड वर्ल्ड वार ख़त्म हुआ तो उसके बाद देखा गया कि बहुत बड़े कबाड़ के रूप में ये चीज़ें सामने आई। और इसी काल में यानी चालीस के दशक, पचास के दशक में हम पाते हैं कि जो बहुत सी बड़ी बड़ी वाहन कंपनियाँ उसके डर्ट को यानी उसके जो टुकड़े टुकड़े जो यंत्र थे, जो चॉप किए हुए थे उससे अगर ड्रोन का भी अगर संकल्पना को आप समझे तो वो एक प्रकार से डर्ट है, चॉपर है। यानी वो खंड खंड के चीज़ को लेकर जो है कबाड़ की वस्तुओं या ई वेस्टेज के रूप में की गई वस्तुओं को जोड़ के एक असेंबल किया हुआ एक जो है यंत्र है, विमान है। तो उस रूप में जो है हम पाएँगे कि उस काल में जैसे हेलीकॉप्टर का विकास अगर हम देखें तो वो भी एक चॉपर है, उसको भी कहा जाता है कि चॉप किया हुआ है, यानी उसका टुकड़ा टुकड़ा जो है उसको जोड़ के बनाया गया है, वो कहीं से कुछ लिया गया, कहीं से कुछ लिया गया। बड़ी गाड़ी से मान लीजिए उसका यंत्र लिया गया, पंखा लिया गया कोई मशीन से। उसी प्रकार जो है बहुत से युद्धक युद्धक जो वाहन थे, जैसे उस समय की जो बी एस ए कंपनी थी या रॉयल इनफील्ड कंपनी थी, जो युद्धक सामान बना रहे थे तो उसके बाद से उसी के सामान को बनाकर जो है वाहन इंडस्ट्रीज़ आगे बढ़ी। और 1940 में जो है जो इसकी एक विकसित संकल्पना जो है वो ली डे फॉरेस्ट ने, जो अमेरिका के थे, वो उन्होंने ड्रोन की संकल्पना दी और गल्प कथाओं में, इसके लिटरेचर में वहाँ वो दिखता है साइंस फिक्शन के रूप में। 1907 में जो है, जो ब्रिगेड ब्रदर थे, जो जैकस और लुइस जिन्होंने प्रथम जो है वो क्वाडा कॉप्टर, जिसकी चर्चा हम लोग आगे करेंगे, चार पंखों वाला जो अधिकांश देखने को मिलता है, अधिक प्रयोग में है। तो उसका जो है उसको जो है उसका आविष्कार किया उन्होंने। और यह आगे बढ़ते गया, चूँकि इसकी आवश्यकता जो है वो अधिकतर जो है या तो खिलौनों के रूप में है, टोही के रूप में है, युद्धक है। 1973 में अब देखिए कि अरब इजराइल जब युद्ध हुआ है, बहुत लंबे समय तक जो है इजराइल जो है वो अरब राष्ट्रों से युद्ध में था। और यही कारण है कि इजराइल जो है वो सबसे पावरफुल मिलिट्री कंट्री भी है, क्योंकि लंबे समय तक वो युद्ध में रहता है। बहुत कम समय जो है वो शांति काल में रहा। तो ऐसे में वहाँ इन सब चीज़ों का विकास बहुत ज़्यादा हुआ। अब जैसे आप ए के फोर्टी सेवन को अगर लें, रूस में जो उसका विकास हुआ, वो भी एक बहुत मामूली से मिस्त्री या लोहार जो थे वो, उन्होंने उसको बनाया। क्योंकि रूस भी, उसकी भी जो युद्धक शैली है, प्रणाली है, वो बहुत मज़बूत है। वो भी अगल बगल के बहुत दुश्मन राष्ट्रों से घिरा हुआ है। तो ऐसे में वहाँ वहाँ पर उन ऐसी प्रकार के राष्ट्रों में जो बराबर युद्ध में रहता है तो वहाँ नई नई जो है चीज़ें वो देखने को मिलती हैं, आविष्कार देखने को मिलते हैं। तो जैसा कि मैंने बताया कि जो हेलीकॉप्टर का विकास है वो इसी की विकास प्रक्रिया के अंतर्गत इसको हमको समझना है, अगर इसके इतिहास को हमें समझना है। जैसे हेलीकॉप्टर में जो एक पंखा का यूज़ होता है, बाइकॉप्टर में दो पंखा का, फिर आप देखिएगा जो क्वाडाकॉप्टर है जो अधिक अभी देखने को मिलता है उसमें चार पंखा है, इसकी चर्चा हम लोग करेंगे बनावट के रूप में। हेक्सा है छः पंखा वाला, ओक्टा है आठ पंखा वाला, मल्टी है बहुत से पंखे, फिर मल्टी सैंडविच है जो ऊपर है नीचे है पंखा। क्योंकि पूरी जो प्रणाली, जो गति और दिशा और ठहराव की और जो है उसका <clears throat> जो कुशलता है वो पूरा जो है वो आपको डिपेंड करता है वो रोटर पंखा और प्रोपेलर पर। तो ऐसे में उसे समझना बहुत आवश्यक है। अब इसकी वैज्ञानिकता की चर्चा अगर हम लोग करें, जो इसके मैंने बताया कि दूसरे भाग में इसकी <clears throat> जो बनावट है उसको समझना ज़रूरी है। तो सबसे पहले इस सिद्धांत को समझना ज़रूरी है कि वास्तव में ये कौन से सिद्धांत प्रकार हुआ कार्य करता है। अब बहुत से हम लोग पाएँगे कि बहुत सारे जो वैज्ञानिक खोज हैं वो अधिकतर यूरोपियन देशों में हुआ, अमेरिका में हुआ। लेकिन अगर हम अपने प्राचीन भारत की तरफ़ गौर करें, अपने प्राचीन इतिहास, तो वहाँ जो विज्ञान का जुड़ाव था वो अध्यात्म से था। उसके व्यवहारिक अनुप्रयोग को हम लोगों ने बहुत समय तक नहीं समझा था।
प्राचीन भारत में भी नहीं समझा, मध्यकाल में भी नहीं समझा। आप देखिए कि भारत में मध्यकाल हो रहा है, लेकिन यूरोप में जो है वहाँ आधुनिक रेनेसां काल आ चुका है। क्योंकि वो बड़ी गहनता से, बड़े गौर से जो है इस बात का अध्ययन करते थे। उनकी रुचि पुराने धर्म दर्शन में ज़्यादा इसलिए भी होती थी कि उसके जो है वो वैज्ञानिक व्यवहारवाद को समझें और इसका फ़ायदा उन्हें मिला। वर्ष सत्रह सौ अड़तीस में देखिएगा कि जो स्विस डच गणितज्ञ थे, जो बर्नौली, उन्होंने बर्नौली का सिद्धांत दिया जो हाइड्रोडायनेमिक पुस्तक में लिखा गया। इसमें उन्होंने जो है एरोनॉटिकल इंजीनियरिंग को बहुत सफलतापूर्वक दिखाया, जो संतुलित दाब का सिद्धांत था। अब इसके अनुसार जो है, जब किसी प्रवाह में तरल का वेग बढ़ने पर तरल की स्थितिज ऊर्जा में कमी होती है या उस स्थान पर दाब में कमी हो जाती है। अब जैसे मैंने बताया कि वो पक्षी का यानी बहुत से जैविक चीज़ों का वैज्ञानिक अध्ययन करते हैं। जब पक्षी को आप देखिएगा तो एक वो नियत दाब बनाता है पंखों के माध्यम से, तो उसी प्रकार जो है ये बर्नौली का सिद्धांत इसी दाब पर आधारित था, यानी उच्च दाब और निम्न दाब दोनों के बीच जो है एक संतुलित दाब होता है जिस पर हवाई जहाज चलता है। अगर यह सिद्धांत नहीं होगा, उस सिद्धांत को अगर हम नहीं बना पाएंगे तो हवाई जहाज या इस प्रकार का कोई भी ड्रोन नहीं चल सकता है। और अब देखिएगा कि जो कीट होते हैं, पक्षी होते हैं, इसके अपने सेंसर होते हैं, इनके जो भूचुंबकत्व प्रणाली जो है बहुत मजबूत होती है। तो इसी सिद्धांत पर हम हम लोग जो है आज भी ड्रोन में बहुत सारे सेंसर लगाते हैं। अब जैसे मैंने आरंभ में चर्चा की कि हम लोग अपने वैदिक ग्रंथों को उससे जोड़ नहीं पाते हैं। अब देखिए कि जो महर्षि भारद्वाज थे उन्हें विमान संहिता संहिता का प्रणेता कहा जाता है। अब देखिए कि वैदिक काल में अब देखिएगा कि एक हज़ार बीसी में ही वो सब बातें हो रही हैं। रामायण में जो रावण का पुष्पक विमान है जिसे बाद में श्री राम जी ने प्राप्त किया, वहाँ उसकी चर्चा मिलती है। ऋग्वेद जो भाष्य भूमिका है दयानंद सरस्वती की, वहाँ उन्होंने इसके बारे में विस्तृत जो है बात बताई। और वैमानिक शास्त्र जो कि बहुत प्रमाणिक ग्रंथ है महर्षि भारद्वाज द्वारा, इसमें तीन हजार श्लोक है, वहाँ उसमें लिखा भी गया है कि वेग संयता विमानो अंडजानाम, यानी पक्षियों के समान वेग के कारण विमान, अर्थात जो पूरी जो गहन जो प्रणाली है उसे अध्ययन करने का वो पक्षियों को देखने से जो है वो प्राप्त होता है, ऐसा वेद में लिखा गया है। और आगे देखिएगा कि इसी के सिद्धांत में जो है वो तैलाधिकरण हम करणम है, भाराधिकरणम है। चूँकि हमारे जो पुराने संस्कृत के ग्रंथ हैं वो उस समय भाषा के रूप में विकसित थे, लेकिन अब उसको समझने के लिए हमें बहुत जटिलता से व्याकरण को समझना पड़ेगा। तो वैमानिक शास्त्र में इन्हीं सब सिद्धांतों के आधार पर जो है बर्नौली का सिद्धांत और न्यूटन का जो है वो तीसरा नियम बना, जिसके अनुरूप जो है वो अभी वर्तमान एरोडायनेमिक जो है प्रणाली काम करती है, जेट प्रणाली काम करती है। और आप पाइएगा कि अठारह सौ पंचानबे में जो स्वीकर तलपड़े थे, जो विशुद्ध भारतीय मराठी थे, उन्होंने मरुत सखा नामक विमान बनाया। लेकिन 1903 में जो राइट ब्रदर्स थे, उन्होंने इसका जो है पेटेंट करवा लिया तो इतिहास में उनका नाम अमर हो गया। और उसके पेटेंट नहीं प्राप्त करने के कारण स्वीकार तलपड़े जो है वो गुमनाम हो गए। तो इस प्रकार हम पाते हैं कि ऐसी बहुत सी ग्रंथ हैं जिसको आज भी वैज्ञानिक समझने का प्रयास करते हैं। कार्बोरेटर आप देखिएगा कि जब अंतर्दहन इंजन का विकास हो रहा है, पेट्रोल की खोज हो रही है तो मशीन के अंतर्गत जो अभी पूरी वाहन प्रणाली है, क्योंकि पेट्रोल की जो दक्षता बहुत सबसे अधिक होती है, उसी का परिष्कृत रूप जो है गैसोलीन है, उससे हवाई जहाज़ चलता है। यद्यपि ड्रोन में अभी जो है अद्यतन रूप में जेट पर काम किया जा रहा है, ऐसे तो बैटरी संचालित है। तो कार्बोरेटर का सिद्धांत भी बर्नौली के सिद्धांत पर और विमान शास्त्र पर आधारित है। इसमें आप पाइएगा कि चूँकि जो पेट्रोल इंजन है, उसमें जो ईंधन और हवा का जो कंपोजिशन है, अनुपात है, उसको बहुत तय करना पड़ता है। उसका जो थ्रोटल है, जो उससे दक्षता आती है, टॉर्क उत्पन्न होता है। तो इस सिद्धांत पर जो है अंतर्दहन इंजन कार्य करता है। इसको जो है प्रथम बार अठारह सौ नवासी में जो है कार्ल बेंच, जो मर्सिडीज बेंच के जो मालिक हैं, थे, जिन्होंने सबसे पहले बनाया, प्रथम कार्बोरेटर बनाया। आज भी जो है मर्सिडीज बेंज जो है वाहन काफ़ी महँगी हैं, अच्छी होती हैं। और अठारह सौ छियानबे में ही प्रथम पेट्रोल कार जो है कार्ल बेंच के द्वारा बनाया गया। अभी भी आप देखिएगा कि चूँकि फ्यूल इंजेक्टर आ गया है तो फ्यूल इंजेक्टर का सिद्धांत जो है कार्बोरेटर के प्रयोग को, अनुप्रयोग को कम करता है, लेकिन बाइक वगैरह में आप देखिएगा इसका प्रयोग बहुत ज़्यादा है। अब जैसे मैंने बात की कि अब जैसे जैसे जो है वो वाहन इंजीनियरिंग बढ़ते जा रही है, वहाँ स्पीड, दक्षता, इन सब चीज़ों पर बात की जाती है। जेट पावर जो है ड्रोन पर जैसे मैंने बताया जो वी टॉल है, वी टी ओ एल, इस पर कार्य चल रहा है, इसकी टॉर्क बहुत अधिक होती है।
और इसके बहुत सारे मॉडल पर कार्य किए जा रहे हैं। तो ये अभी अगर आप ड्रोन की बनावट को अगर देखना चाहें तो बहुत आसानी से बाज़ार में खिलौनों के रूप में ये देखने को मिलता है। जो इसका मूल दर्शन है कि वो हल्का होता है, साथ ही बैटरी से संचालित होता है और रिचार्जेबल बैटरी होती है और बहुत कॉम्पैक्ट होता है। क्योंकि अगर इसको बहुत ज़्यादा यंत्र लगा दिया जाए, भारी कर दिया जाए तो इसकी कार्यकुशलता समाप्त हो सकती है। क्योंकि ये उतने बड़े जो है कुशलता को करने के लिए जो है बहुत बड़ा मशीन हम नहीं लगा सकते। अब जैसे मैंने बताया कि जो हेलीकॉप्टर है या क्वाडाकॉप्टर है, ट्राइकॉप्टर है, मल्टीकॉप्टर है, इनमें जो है प्रोपेलर, फिर पंखों का जो मोटर, ये गति, दिशा, स्थिति को परिवर्तित करता है। और वर्तमान में इसमें जो जीपीएस एडिट है, यानी ग्लोबल पोजीशनिंग सिस्टम है, जो एक प्रकार से ट्रैकिंग सिस्टम है, जो सटीकता प्रणाली को प्रस्तुत करता है, ये डिवाइस लगे होते हैं। फिर कैमरा होता है जो उच्च क्वालिटी का स्थिर कैमरा होता है, चूँकि वो ऊपर में हिलता है, वाइब्रेट करता है, तो अच्छे कैमरा होना ज़रूरी है। इसका अपना एक ऑटो मोड होता है, स्वचालित भी होता है। ऐसे तो इसे रिमोट से ही चलाया जाता है, लेकिन इसमें देखने को मिलता है कि एक प्रकार से हम इसे सुदूर नियंत्रित करते हैं। क्वाडा में जैसे मैंने बताया कि चार पंखे हैं, जो दो क्लॉकवाइज और दो एंटी क्लॉकवाइज घूमते हैं। तो पंखों की स्पीड को जो है इसी की गति से जो है हम लोग कंट्रोल करते हैं। अगर एंटी क्लॉक को क्लॉकवाइज कर दिया जाए और क्लॉक को एंटी क्लॉकवाइज, तो ये उल्टा घूमने लगता है, यानी फ्लिपिंग मोड में आ जाता है। और ये 360 के रूप में भी कार्य करता है। तो जो प्रोपेलर है और पंखों का जो स्पीड है वो एक प्रकार से वायुदाब संतुलन को बनाता है। तो कुल मिला के इसमें जो है एरोनॉटिकल जो अभियांत्रिकी है वो काफ़ी सहायक है, क्योंकि इसमें जो मटेरियल होंगे वो बहुत लाइट मोटर, लाइट वेटेड होते हैं। जो नियोडियम इसमें जो है मैग्नेट होता है और इसका जो लिथियम बैटरी इसमें यूज़ किया जाता है और इसका जो एयर थ्रस्ट है वो भी बहुत होता है। और चूँकि ये अधिकतर अभी जो संस्करण है वो डिजिटलाइज है, तो इसमें ईएससी होता है, यानी इलेक्ट्रॉनिक स्पीड कंट्रोल, जो कि एक प्रोसेसर बोर्ड से जुड़ा होता है, जैसे कंप्यूटर में मदरबोर्ड होता है। ये जो है उससे जो है उसको आगे कमांड देता है, क्योंकि इसका अपना एक इनपुट आउटपुट होता है। क्योंकि ये डिवाइस नीचे रिमोट से जुड़ा होता है तो इससे तो हम नियंत्रित करते ही हैं। लेकिन ये जैसे मैंने बताया कि ये ऑटोमेट में भी चल सकता है, जैसे जैसे हम इसको शुरू करते हैं वहाँ पर एक नियत समय में अपने से वापस आ सकता है। तो इसकी बहुत सी प्रणाली है, चूँकि प्रोसेसर बोर्ड जितना स्ट्रॉन्ग होगा तो इसे उतना दक्ष जो है बनाया जा सकता है। अभी हाल के दिनों में जो है ट्रांसफार्मर ड्रोन पर बहुत काम किया जा रहा है। इसमें स्पेस जो माइक्रो ड्रोन है वहाँ पर देखा जा रहा है कि वो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंसी भी लगाई जा रही है, जो स्पेस एक्स जो निजी कंपनी है एलोन मस्क की, उसमें देखा गया कि 2011 में ही जो रीयूजेबल जो ड्रोन तकनीक जो है उसको अपनाया गया। मानव रहित जो है ये ड्रोन था और जो सफलतापूर्वक इसका परीक्षण किया गया। तो अभी जो प्रोसेसर बोर्ड में जो सेंसर की भूमिका है, क्योंकि अगर पक्षियों में, कीड़ों में अगर हम देखें तो अभी भी वो रिसर्च का विषय है, बहुत सारे ऐसे सेंसर होते हैं। आप अगर आमतौर पर पाइएगा, जैसे मैंने बताया कि मधुमक्खी या बिरनी जो ऐसे कीटे, कीड़े काटते हैं तो आप अगर देखिएगा कि उनमें आपस में जो है बहुत सेंसर का समन्वय होता है, उनको स्थान का विशेष ज्ञान होता है। अगर वो आप पर अटैक करेंगे तो दूसरा भी, तीसरा भी, चौथा भी आप पर अटैक कर देगा। तो एक इस प्रकार से जो है ऑटो गति सिस्टम जो है वहाँ काम करता है। और इसमें हम देखेंगे कि जैसे मैंने बताया कि अगर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंसी इसमें लगा दी जाए और इसमें रोबोटिक्स का भी और उपयोग किया जाए साथ में मिला के, तो वो बहुत दक्ष हो सकता है। इस पर वर्तमान में गल्प पर यानी फिक्शन, साइंस फिक्शन के रूप में कार्य चल रहा है, लेकिन ये काम चल रहा है अभी। तो अभी जैसे देखेंगे कि बच्चों में जो है इसके खिलौने के रूप में या वीडियो गेम के रूप में इसकी उत्सुकता बहुत ज़्यादा होती है और बाज़ार में मिलता भी है। वॉइस कमांड से चालित किया हुआ जो ड्रोन है वो बाज़ार में मिल जाता है। अब जो है हम इसकी जो संरचना है उसको जो है वर्तमान में जो नैनो ड्रोन है, जो आगे हम चर्चा करेंगे कितने प्रकार के ड्रोन हैं, वहाँ हम पाएँगे कि जो अदृश्य प्रकार के ड्रोन हैं, जो स्टील्थ टेक्नोलॉजी से लैस होंगे, क्योंकि इतने छोटे होंगे कि वो दिख नहीं पाएँगे। तो हम देखेंगे कि अगर आप हिंदू धर्म दर्शन में आप देखिएगा कि जो गणेश जी की पत्नी है वो रिद्धि एवं सिद्धि, तो सिद्धि के अंतर्गत जो है वो आठ महत्वपूर्ण सिद्धि की बात की जाती है, जिसमें आप पाइएगा कि जो अनिमा है, अनिमा का जो सिद्धांत है वो बताता है कि आप किसी भी माध्यम में प्रवेश कर सकते हैं, अदृश्य हो सकते हैं, इतने छोटे बना सकते हैं। लघिमा में आप देखिएगा कि अपने आप को बहुत हल्का बना सकते हैं।
उसी प्रकार आपको देखिएगा कि महिमा है, प्राकाम्य है, ईशित्व है, गरिमा है, प्राप्ति है, फिर जो है वशित्व है। यानी वशित्व अर्थात कि किसी को भी वश में करने का जो दक्षता है वो। तो ऐसा बहुत बार गल्प कथाओं में आता है कि मशीन जो है आने वाले समय में हावी हो जाएँगे, वो वश में करने लेंगे, वो एक प्रकार से ईशित्व को प्राप्त कर लेंगे। ऐसे बहुत सी हॉलीवुड मूवीज़ है, जैसे टर्मिनेटर है फिर जो है आपको वहाँ देखने को मिलेगा कि इस प्रकार से जो है गल्प कथा के माध्यम से दिखाया जाता है कि मनुष्य और मशीन का युद्ध हो रहा है, मशीन जो है वशित्व को प्राप्त कर लिया है। तो हिंदू धर्म दर्शन में भी जो आठ सिद्धि जो दिखाया गया है तो जितने भी मशीन है वो उनका विकास इन्हीं सिद्धांतों के अनुरूप ही होता है। उसकी जो अंतिम पराकाष्ठा है वहाँ वहाँ पर वो देखने को मिलती है। आप देखिएगा कि जो आधुनिक हार्डवेयर सॉफ्टवेयर प्रोग्राम है वो इसी आधार पर ही काम कर रहा है।